Hello friends, welcome to my solutions और इस वीडियों हम सेखेंगे किसी tar file या gzip file का contain कैसे list out करते हैं तो इसके लिए आपको command एकजूट करना होगा tar-tvf option और उसके बाद ने उस tar file या उस gzip file का name आपको लिखना है जिस file का contain आप list out करना चाहते हैं तो चले इसको practically समझ लेते हैं तो इसके लिए मैंने already एक directory create कर रहे की है तो सबसे पहले उस directory का contain list out कर लेते हैं ls-l command की साइथा से तो यहाँ पर एक gg file भी created है और एक tar file भी created है तो सबसे पहले बात करते हैं कि किसे tar file का contain check करना हो तो उसके लिए क्या command एक यूट करेंगी तो जैसे मुझे tar file का contain list out करना है तो उसके लिए command होगा tar-tvf option और उसके बाद में उस tar file का name आपको लिखना है तो जैसे यह command आप exit करेंगे तो उस tar file का जो भी contain होगा वो आपको यह list out करेगा और साथ में उसको detail भी बताएगा यह directory है कौन-कौन से directory है इसमें कौन से file है उसका owner कौन है और वो file कब created होगी यानि जो भी detail होगी जो भी information होगी वो आपको detail में सो करेगा अगर आप इसके साथ में आइपन भी option भी यूज़ करते हैं तो यह दि आपके वाल tar-tf option यूज़ करेंगे किसी tar file का content list out करने के लिए तो यह सिर्व आप उसका name बताएगा उस tar file में कौन-कौन से files और directries available है उन files और directries के लिए name show करेगा यानि उनकी detail आपको show नहीं करेगा तो अगर आपको detail में चेक करना है तो उसके लिए आपको command exit करना होगा tar-tvf option और उसके साथ उसके बाद उस tar file का name आपको लिखना है तो इस परकार आप किसी tar file का content list out कर सकते हैं और इसे gg file का content अगर आपको list out करना है तो उसके लिए command होगा tar-tvf option और उसके बाद में उस gg file का name आपको लिखना है तो जैसे आप यह command exit करेंगे तो यह command उस gg file का content आपको list out करेगा तो इस वीडियों हमने सिखा कि किसी tar file का content कैसे list out करते हैं और किसी gg file का content कैसे list out करते हैं तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगा इस वीडियों इतना ही, thanks for watching